ग्यानवबी मज़ित विवाद को लेकर सभी के मन में सवाल ये है कि शिवलिंग जो है उससे जुड़ीवे कियाचिका भी कोट में गई है शिवलिंग है या फिर फबारा है लोगों के अलग-अलग मत हैं लोगों की अब लाग-अब बाते हैं लेकिन फिलाल कोट में क्याचि बता जासकता है तो हाँ यह पता लएका पता लगाया जा सकता है कार्वन डेटिंग एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है और अभगा लेक्ने प्रक्रिया के जरिए किसी भी पत्थ या चैज ुसके अंदर कायों मुझूण हों उसकी उम्र का पता लगाया जा सकता है अब एक Doch mon कि है ? हे बात पता किया सकती है तूह की जा सकती है जिस तरह से धार्टी से जो जी वाशत्वों प्राप्त होते हैं या डाइनसोस जो मिलें उनकी अम्र क्या थी या कितने साल पहले उनकी मिलती हुई होगी कितनी साल पहले वो दबे होंगे पथर के नीचे यह सब कैसे पता लगाते हैं अब करवन डेटिंग कैसे की जाती है मैं यह आपको एक पवरी तोर पर समझा देता हूं देखे क्या होता है कि हर व्यक्ति हर पदार्थ के अंदर जालत दुनिया के अंदर जो पदार्थ है वो कार्वनिक पदार्थ है इसमें टेरोगोटा छोड़ देते हैं और एक दो हम कोई धातूं में छोड़ देते हैं इन धातूं की और कुछ धातूं की और टेरोगोटा की जो अभी तक carbon dating नहीं की जा सकती है इन्हें छोड़कर बाकी जालतर चीज़ों की carbon dating हो सकती है दूसरी बार कोई भी carbon एक पदार के अंदर तीन तरीके के carbon के काउटir होती है carbon 121 1 and carbon 14 carbon事件 दोता हुथ वह सत्र होता है भी बदलता नहीं लेकिन कारवन 14 जो होता है वह बदलता है वह उम्र के साथ घरता जाता जाता है अगरता चला जाता ईतनством के साथ गृताफखसराट मयाद जैता जाता है उसका इसकी जो उम्र कि इन दोनों के बीच का समय दराल क्या रहा होगा और जो करविन 14 लगाता शेहुडा तोट रहा है उसके शेहुड़ी की सिथी जो आज है उससे पता लगाया जाता है कि यह कम से तूटना शुरू हुआ होगा तो उससे अन्माल लगा लिए जाता है कि इतने साल पहले यह पानेसोस के जो दीवाश में मेरे या चंद्रमा की मिट्टी पर कि कितने साल पहले चंद्रमा धटी सल अड़ गुआ होगा है। जुलिया वर के जतनी भी रहसे हैं, जो कार्वन डिटिंग्र या अजिंग से जड़े हमी हैं, वो इसी तरीके सब पता लगा आगा जाती है तो शिव्लिंग के विवाद में भी शिव्लिंग के लिएकर भी कि इतने समय पहली यहां पर रखा गया होगा जिसे लोग शिवलिंग क्या रखी हैं और जिसे कुछ लोग फबार क्या रही है फिलाल यह तो जांच का विश्य होगा ओट 11 अक्टूबर को इस पर अगले सुनभाई करेगी और तब जाकर यह सावित होता है यह लिए हो कि इस जगह की वेग्यानिक जाच कब कैसे और किस तरह की प्रणाम के साथ होगी